प्यारे दोस्तों, आज हम मॉडल पेपर व्यवसाय अध्ययन का जो है डिस्कस करने वाले हैं और बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको डिस्कस करेंगे। मज़ा आने वाला है इस पेपर को सॉल्व करने में और बहुत ही अच्छे प्रश्न दिए गए हैं जो आपको बोर्ड में देखने को मिलेंगे। तो 2024 का ये प्रश्न पत्र है। मैंने PDF link जो है यहाँ पर डाल दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसको चेक कर सकते हैं और वहाँ से अपनी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट बोर्ड की वेबसाइट पे जा कर के भी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। समय आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट का मिलेगा, सौ नंबर का ये पेपर रहेगा। सारे इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे लिखे गए हैं। दस तो बहुविकल्पीय प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, यानी कि दस एमसीक्यू आपको देखने को मिलने वाले हैं। इसके बाद में ग्यारह से बीस तक के जो प्रश्न हैं ये आपको दो नंबर के मिलेंगे। उसके बाद जो इक्कीस से क्वेश्चन प्रारंभ होंगे, ठीक है ना, इक्कीस से जो क्वेश्चन प्रारंभ होंगे ये पाँच अंक के देखने को मिलेंगे। और फिर बाकी जो बचे हुए प्रश्न सत्ताईस से तीस तक ये दस अंक के आपको देखने को मिलेंगे। तो आपके प्रश्न पत्र का जो प्रारूप रहेगा, एक नंबर का प्रश्न आपको देखने को मिलेगा जो एमसीक्यू स्वरूप रहेगा। दो नंबर के आंसर आपको लिखने होंगे। उसके बाद पाँच अंक के जो प्रश्न हैं उनके भी आंसर आपको लिखने होंगे और उसके बाद दस अंक के प्रश्न जो होंगे उनके भी आंसर आपको लिखने होंगे और सारे प्रश्न करने अनिवार्य होंगे। साथ ही साथ जो पाँच अंकीय प्रश्न है, दो अंकीय प्रश्न में कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। जो पाँच अंकीय प्रश्न हैं वहाँ पर भी आपको ऑप्शंस देखने को नहीं मिलेंगे, यानी कि आपको जो है लास्ट के जो दस अंकीय प्रश्न हैं वहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलने वाले हैं। तो इस तरह का प्रश्न पत्र ये डिज़ाइन है, नया मॉडल पेपर है और 2024 के लिए आपको इसको तैयार करना है। बेहतरीन तरीके से इसको तैयार करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन को और बेहतरीन तरीके से हम इसको देखने वाले हैं। पहला जो बहुविकल्पीय प्रश्न है, दस बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे। इसमें पहला जो प्रश्न पूछा गया है, प्रबंध का सामाजिक उत्तरदायित्व है। जो प्रबंध है, ठीक है, इसका सामाजिक उत्तरदायित्व ये कहता है कि प्रबंध जो है सभी के प्रति जो है इसका सामान, जो सामाजिक उत्तरदायित्व है सभी के लिए, केवल कर्मचारियों के लिए या सरकार के प्रति या उपभोक्ता के प्रति ऐसा नहीं है, सभी के प्रति जो है उसका उत्तरदायित्व होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। दूसरा जो क्वेश्चन है, वैज्ञानिक प्रबंध के जन्मदाता थे। वैज्ञानिक प्रबंध के कौन जन्मदाता माने जाते हैं? तो सभी को अच्छी तरह से पता है, टेलर को जो है वैज्ञानिक प्रबंध के जन्मदाता के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे सौ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है।
अगला जो प्रश्न है यहाँ पे देख सकते हैं आप, जॉर्ज और टेरी के अनुसार नियोजन के प्रकार हैं। तो जॉर्ज और टेरी ने जो नियोजन के प्रकार दिए हैं वो टोटल चार प्रकार दिए हैं। ध्यान रखना है, चार प्रकार दिए हैं। अगर आप कमेंट करना चाहते हैं कि ये जो चार प्रकार हैं, ठीक है, ये जो चार प्रकार हैं ये कौन-कौन से हैं, तो आप कमेंट सेक्शन मुझे आप कमेंट में बताना चाहें तो आप बता सकते हैं। अगर आपको दिलचस्पी है कि आप जो है 95% ऊपर जाना चाहते हैं। आपके सात सेट इसके अलावा आते हैं, वो सातों सेट मैं सॉल्व करवा दूंगा एग्जाम से पहले, उसके लिए आप बिल्कुल तैयार रहे। इस प्रश्न पत्र को बिल्कुल मजबूती से तैयार करना है आपको, बिल्कुल कॉन्फिडेंट होकर के। ये प्रश्न पत्र का एक भी क्वेश्चन आपसे छूटना नहीं चाहिए, सारे याद होने चाहिए, ध्यान रखना है आपको। प्री बोर्ड के लिए भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और बोर्ड एग्जाम के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। पिचानवे प्रतिशत जो है आप स्कोर कर सकते हैं जो हम आपको वीडियोस दे रहे हैं उसके द्वारा। चौथा जो प्रश्न है यहाँ पर देख रहे हैं हम, चौथा प्रश्न, गलत संगठन संरचना व्यावसायिक निष्पादन को रोकती है तथा यहाँ तक कि उसे नष्ट कर देती है, यह कथन किसका है? तो यह कथन जो देने वाले थे, ये जो स्टेटमेंट है ये ड्रकर का है। तो यहाँ पे अ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है। अगला जो क्वेश्चन है इसमें देखिए पूछा क्या गया है आपसे, एक बड़े संगठन में नियुक्तिकरण उत्तरदायी है। एक बड़े संगठन में नियुक्तिकरण किसके लिए उत्तरदायी है? तो एक बड़े संगठन में नियुक्तिकरण जो उत्तरदायी है वो उच्च प्रबंधन के लिए भी है, मध्य प्रबंध के लिए भी है और निम्न प्रबंध के लिए भी है, यानी कि इनमें से सभी है। यहाँ पे ऑप्शन में जो है मिस्टेक आपको दिया गया है, इनमें से सभी, ठीक है, तो यहाँ पे कोई नहीं जो है ना ये गलत है ऑप्शन, इनमें से सभी जो है ये सही आंसर होगा। ठीक है, मिसप्रिंट हो सकती है, मॉडल पेपर में मिसप्रिंट होना अनिवार्य है, कोई दिक्कत नहीं है, हर बोर्ड करता है ये मिस्टेक। अगला जो क्वेश्चन है, निर्देशन के तत्व हैं, तो यहाँ पर जो आपका लास्ट ऑप्शन होगा ना ये मेन होगा, ये आपका सही ऑप्शन है, ध्यान रखना। ये निर्देशन के तत्व जो हैं वो कौन-कौन से होते हैं, तो निर्देशन के तत्वों को जो हम बात, बात करें तो इसमें पर्यवेक्षण भी आ जाता है, सुपरविजन जिसको बोलते हैं, नेतृत्व जिसको लीडरशिप बोलते हैं, अभिप्रेरणा मोटिवेशन बोलते हैं, ये तीनों के तीनों तत्व जो है ये सही हैं, निर्देशन के तत्व माने जाते हैं, यानी कि इनमें से सभी जो है ये राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवां प्रश्न पूछा गया है, नियोजन आवश्यक है। तो नियोजन किसके लिए आवश्यक है? तो लघु उपक्रम यानी छोटे उपक्रम, छोटी जो संस्था है उसके लिए भी, मध्य श्रेणी की जो आपके उपक्रम है या संस्था है उसके लिए भी, बड़े आकार के उपक्रम या संस्था है उसके लिए भी, यानी उपरोक्त सभी के लिए जो है ये आवश्यक है। यहाँ पे द ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है। अगला जो प्रश्न है इसमें पूछा गया है, वित्तीय प्रबंध की परंपरागत विचारधारा को त्याग दिया गया था। कौन से सन में त्यागा गया था? देखो यहाँ पे फिर से मिसप्रिंट है। यहाँ पे देखो ये 19 लिखा है, यहाँ पे 19 लिखा है, यहाँ पे देखो 10 लिखा है और यहाँ पे भी 10 लिखा है, ठीक है। तो इसको हम जो है सही करेंगे। यहाँ पर जो है 1930 से 1940 होना चाहिए, तो इसको हम बोलेंगे 1930 से 1940 और यहाँ पर भी जो है हम लिखेंगे 1940 से 1950, ठीक है। अब ये सब सही है। तो यहाँ पर जो है आपका आंसर कौन सा होगा? वित्तीय प्रबंध की परंपरागत विचारधारा को त्यागने का जो कार्य किया गया था वो 1930 से 1940 के बीच किया गया था, जो कि ऑप्शन नंबर जो मैंने यहाँ पे लिखा है ये सही है। यहाँ पे स ऑप्शन में जो है मिसप्रिंट है, तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जा रहा है, ठीक है, मिसप्रिंट है ये। तो यहाँ पर जो ऑप्शन मैंने लिखा है ये आपका सही है। जहाँ जहाँ ऑप्शन सही लिखे हैं मैंने बता दिया है कि ऑप्शन कौन सा सही होगा। ये आपका इसमें से सभी होना चाहिए। और उसके बाद में जो है यहाँ पर आपका जो है डेट जो है यहाँ पर मिस्टेक है। नौवां जो प्रश्न है, भारत में कुल स्टॉक एक्सचेंज यानी शेयर बाजारों की संख्या जो है पूछी गई है। तो भारत में कुल स्टॉक एक्सचेंज यानी कि शेयर बाजारों की जो संख्या है टोटल वो है तेईस, ठीक है। तो यहाँ पे सौ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं, जिसमें पूछा गया ए एच मैस्लो निवासी थे। ए एच मैस्लो जो है निवासी किस देश के थे? यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं देशों के, और आपका सही आंसर हो जाएगा जो निवासी हैं ये मैस्लो वो है अमेरिका के। तो यहाँ पे जो है ये ऑप्शन फिर से आपका करेक्ट हो जाता है। तो इस तरह से आपको दस प्रश्न देखने को मिलेंगे एमसीक्यू के, बिल्कुल एज it is. अब बात, बात करते हैं हम बड़े प्रश्नों की। नियोजन की परिभाषा दीजिए। नियोजन की परिभाषा आपको देनी है, ठीक है, ध्यान रखना है। सारे क्वेश्चंस के आंसर्स मैं बताने वाला हूं। दो अंकीय प्रश्न शुरू हैं और ये दो अंकीय प्रश्न जो है आपके कहाँ तक चलेंगे ये आपको बता देता हूँ कि ये अंक जो है आपको दो अंकीय के प्रश्न, जो दो नंबर के प्रश्न जो है ना, बीस प्रश्नों तक चलेंगे। ग्यारह से शुरू हम कर रहे हैं और बीस प्रश्नों तक हम जो है दो अंक के प्रश्न देखने वाले हैं। अगर सबसे पहले बात करें हम नियोजन की परिभाषा की, तो नियोजन प्रबंध का वह कार्य है जिसमें लक्ष्यों का निर्धारण करना तथा उन्हें प्राप्त करने हेतु की जाने वाली विभिन्न क्रियाओं को शामिल किया जाता है। ये नियोजन की बहुत ही सिंपल सी परिभाषा है। इसके अलावा अगर नियोजन की हम दूसरी परिभाषा की बात करें, अगर आप किसी वैज्ञानिक रूप में देना चाहते हैं तो नियोजन की जो दूसरी परिभाषा होगी वो देखिए, कुंटज और ओडोनेल के अनुसार क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है और किससे कराना है।
इसका पहले से निर्धारण लेना ही नियोजन कहलाता है। तो आप दोनों में से एक परिभाषा लिख सकते हैं। अब आती है क्वेश्चन नंबर बारह की बारी। तो बारह को देखते हैं। प्रबंध के कोई दो उद्देश्य लिखने हैं। प्रबंध के कोई भी दो उद्देश्य आप लिख सकते हैं। बहुत सारे उद्देश्य प्रबंध के होते हैं, मैं आपको चार पांच बता देता हूं, इसमें से आप कोई भी दो लिख सकते हैं। पहले उद्देश्य की अगर मैं बात करूं तो प्रबंध का उद्देश्य जो है न्यूनतम प्रयासों से अधिकतम परिणाम प्राप्त करना होता है। ठीक है, ये पहला उद्देश्य जो है आप बता सकते हैं। दूसरा अगर उद्देश्य की बात करें तो संस्था के पूर्व निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त करने में सहायता करता है। ये क्या है आपका संगठन का जो प्रबंध का उद्देश्य है, सॉरी जो आपका प्रबंध के, हाँ सॉरी प्रबंध के ही उद्देश्य है उसकी ही हम बात कर रहे हैं। इसके अलावा अगर तीसरे उद्देश्य की मैं बात करना चाहूँ, तीसरा उद्देश्य जो है वो श्रम और पूंजी के माध्यम या श्रम और पूंजी के मध्य अच्छे संबंधों की स्थापना करना जो है प्रबंध का उद्देश्य होता है। इसके बाद चौथा अगर उद्देश्य की बात करूं तो उपलब्ध साधनों का अधिकतम उपयोग कर सकते हैं। स्लाइड चेक करवाइए। हाँ हाँ आपका स्लाइड चेक, हाँ बिल्कुल ओके। तो उपलब्ध साधनों का अधिकतम प्रयोग जो है इसमें प्रबंध में जो है शामिल किया जा रहा है। ठीक है, यह उद्देश्यों में है। और पांचवा हम ले सकते हैं, जो पांचवा है उसको भी देखिए, इसमें कर्मचारियों के विकास में सहायक एवं मौलिक, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर चला गया है, कर्मचारियों के विकास में सहायक एवं मालिकों के हितों की रक्षा करने में जो है प्रबंध का एक उद्देश्य शामिल है। अब आइए तेरह नंबर क्वेश्चन पे, जिसमें हम बात करेंगे प्रबंध की परिभाषा आपको लिखनी है। प्रबंध की परिभाषा लिखनी है। प्रबंध की दो परिभाषाएं मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ, जो आपको अच्छा लगे उसको चूज करिए। पहली परिभाषा देखिए, प्रबंध की परिभाषा की बात करें, प्रबंध यह जानने की कला है कि आप यथार्थ में व्यक्तियों से क्या करवाना चाहते हैं और इसके बाद यह देखना कि कार्य सर्वोत्तम और मितव्ययतापूर्ण विधि से किया जा सकता है। यह प्रबंध की पहली परिभाषा है। अगर मैं किसी वैज्ञानिक प्रबंध के हिसाब से, वैज्ञानिक दृष्टि से इसकी परिभाषा देना चाहूँ तो मैं बोलूँगा हेनरी फेयोल के अनुसार प्रबंध का अर्थ भविष्य के लिए पूर्व अनुमान लगाना, योजना बनाना, संगठन करना, निर्देशन देना, समन्वय एवं नियंत्रण करने से है। अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये बड़ा बनने वाला है हेनरी फेयोल का, आगे हम डिस्कस करेंगे इसका। ठीक है, इसमें आपका योजना बनाना, संगठन करना, निर्देशन देना, समन्वय और नियंत्रण स्थापित करना, ये सभी प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे आगे बड़े प्रश्नों में, जो दस नंबर के आपको देखने को मिलने वाले हैं।
अगला जो प्रश्न है, संगठन की कोई दो सीमाएँ जो है आपको लिखनी है। संगठन की दो सीमाएँ क्या-क्या हो सकती हैं? संगठन की मैं आपको यहाँ पे तीन चार सीमाएँ बताने वाला हूँ। स्लाइड पेश कीजिए। ओके, टेस्टिंग, ठीक है। संगठन की जो पहली आपकी विशेषता है उसकी हम बात करें तो संगठन व्यक्तियों का एक समूह होता है जो अधिकारी के नेतृत्व एवं निर्देशन में कार्य करता है। संगठन की दूसरी विशेषता की बात हम करें तो इसमें आ जाता है संगठन एक सामान्य उद्देश्य होता है। संगठन क्या होता है? एक सामान्य उद्देश्य होता है। यह इन सामान्य उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए जो है कार्य करता है। संगठन का तीसरे उद्देश्य की बात करें, संगठन जो है प्रबंध का एक महत्वपूर्ण कार्य होता है। ठीक है, ध्यान रखना है। जो भी है हम बता रहे हैं आपको संगठन की प्रमुख विशेषताएँ, आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा जो है हम बता सकते हैं संगठन जो है एक निरंतर और सतत चलने वाली प्रक्रिया होती है। अगला जो है क्वेश्चन उसकी बात करें, जो दो आपको जो पॉइंट याद होते हैं उन्हीं को लिखना है। दो पॉइंट आपको जो भी समझ में आता है मैं आपको मैक्सिमम उत्तर दूँगा ताकि आप लोग जो है ना कंफ्यूज ना हो और एग्जाम में बेहतरीन प्रदर्शन करें। नियुक्तिकरण का अर्थ आपको लिखना है। नियुक्तिकरण का अर्थ क्या होता है? बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन है इसकी, देखिए ध्यान से। नियुक्तिकरण का अर्थ जो है लोगों को कार्यरत करना। नियुक्तिकरण से आशय संगठन में स्थापित विभिन्न पदों पर पद के महत्व के अनुसार योग्य व्यक्तियों को नियुक्त करने से होता है। नियुक्तिकरण का मतलब होता है किसी आदमी को हमें अपने संस्था में लेना है। मैं कोई कंपनी चला रहा हूँ, मैं डेयरी उद्योग कर रहा हूँ, चाहे मैं कुछ भी ऐसा प्रोडक्ट बना रहा हूँ जो मार्केट में बेचना है, तो उसके लिए हमें बेचने के लिए जो है नियुक्ति करनी पड़ेगी, हमें कुछ पर्सन्स को हायर करना पड़ेगा। इसी वजह से तो नौकरियाँ मिलती हैं आप लोगों को, हर जगह पे नौकरियाँ देखते हो। आपके माँ बाप, बहुत लोगों के मदर और फादर दोनों हैं जो नौकरी करते हैं। किसी लोगों के केवल मदर नौकरी करती है, पिताजी नहीं करते हैं, वो व्यवसाय करते हैं, कोई छोटी मोटी दुकान करते हैं। और किसी किसी के घर में जो है मदर जो है हाउसवाइफ है और वो हाउसवाइफ के तहत काम करती हैं, बल्कि जो पिता हैं वो जो है वो अपना काम करते हैं किसी संस्था में, किसी भी कंपनी में। तो वहाँ पर उस कंपनी में विभिन्न पद होते हैं जिसमें लेबर हो सकता है, मैनेजर हो सकता है, असिस्टेंट मैनेजर हो सकता है, सुपरवाइजर हो सकता है। तो उन पदों के अनुसार, उन पदों के महत्व के अनुसार जो व्यक्तियों को हम जब वहाँ पर नियुक्त करते हैं, वहाँ पर जो हम रखते हैं, उसी को हम जो है नियुक्तिकरण कहते हैं। सोलहवां प्रश्न है यहाँ पर, अभिप्रेरणा की क्या अवधारणा है, लिखिए। अवधारणा की बात की गई है, अभिप्रेरणा की अवधारणा क्या कहती है? तो देखिए, अभिप्रेरणा की अवधारणा व्यवहार के कारणों की व्याख्या पर केंद्रित होती है, आप कैसी व्यवहार करते हैं। और अभिप्रेरणा जो है एक आंतरिक शक्ति है जो व्यक्ति को कार्य करने के लिए क्या करती है, मोटिवेट करती है, प्रेरित करती है। ठीक है, तो ये हो गया अभिप्रेरणा की डेफिनेशन। दो नंबर यहाँ से आप हासिल कर सकते हैं। सत्रहवां जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं, वित्तीय प्रबंध की परिभाषा लिखिए।
वित्तीय प्रबंध की परिभाषा जो है मैं आपको दो तीन तरह की बताने वाला हूँ, जो आपको चूज करना है उसको चूज करिए। पहला परिभाषा की बात करें, वित्तीय प्रबंध का अर्थ क्या होता है? वित्तीय प्रबंध से आज से किसी व्यवसायिक उपक्रम की कुशल वित्तीय व्यवस्था से होते हैं, मतलब जो हमको फाइनेंस अपना करना है उसको कितने अच्छे तरीके से कर सकते हैं, ये पहली परिभाषा जो है वित्तीय प्रबंध की है। वित्तीय प्रबंध का जो दूसरी परिभाषा मैं आपको देने वाला हूं उसको ध्यान रखिएगा। उसमें क्या होता है, देखिए, वित्तीय प्रबंध एक विशेष क्रिया है जिसके अंतर्गत वित्तीय नियोजन, नियंत्रण और वित्तीय प्रबंध के कार्य जो है किए जाते हैं। ये दूसरी परिभाषा है, जो आपको अच्छा लगता है उसको चूज कीजिए। और लास्ट जो आपको परिभाषा बताने वाला हूं गुथमैन और डुग्गल का, उनके अनुसार जो है वित्तीय प्रबंध एक संबंध ऐस वित्तीय प्रबंध का संबंध ऐसी गतिविधियों से है जो व्यवसाय में प्रयुक्त कोषों के नियोजन और एकमात्र नियंत्रण एवं प्रशासन से जुड़ी हुई हों। तो जब भी मैं बोलूँगा किसी भी वैज्ञानिक की डेफिनेशन लिखते हैं आप, याद रखिएगा जो चीज़ बोल रहा हूँ, किसी भी वैज्ञानिक की डेफिनेशन अगर आप लिखते हैं यहाँ पे, जैसे कि गुडमैन की बात कर रहा है, मैंने उससे पहले हेनरी फेयोल का बताया था, टेलर का बताया था। जब भी आप किसी वैज्ञानिक के अनुसार जो है कोई डेफिनेशन देंगे वो शत प्रतिशत पूरे के पूरे नंबर देगी, उसमें आधे नंबर क्या पॉइंट वन नंबर भी काटने की औकात नहीं है किसकी, एग्जामिनर की, ये ध्यान रखना है। आइए अठारहवें प्रश्न पे आप इसको समझिए। इसमें पूछा गया आपसे व्यवसायिक वित्त के दो महत्व लिखिए। व्यवसायिक वित्त के दो महत्व हम क्या बता सकते हैं? तो व्यवसायिक महत्व वित्त के मैं दो तीन महत्व आपको बता देता हूं, जो आपको अच्छा लगे उसको चूज करिए। पहला महत्व है व्यवसायिक वित्त की व्यवसाय को स्थापित करने व व्यवसाय को चलाने के लिए महत्वपूर्ण है, यह पहला महत्व है। व्यवसायिक क्रियाओं के आधुनिकीकरण, विस्तार और विविधीकरण के लिए यह महत्वपूर्ण है, यह दूसरा महत्व है। संपत्ति को खरीदने और दैनिक क्रियाकलापों को करने इत्यादि के लिए महत्वपूर्ण है, ये तीसरा महत्व है। तो आप तीनों में से कोई भी दो महत्व आप आसानी से लिख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया कार्यशील पूंजी का अर्थ क्या है, इसको हमें लिखना है। कार्यशील पूंजी का अर्थ बहुत ही सिंपल सी, मैं गुटेनबर्ग की एक परिभाषा बताता हूँ। गुटेनबर्ग के अनुसार जो है सामान्यतः कार्यशील पूंजी से आशय चालू संपत्तियों के चालू दायित्व पर आधिक्य से है। यह बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन है, अगर आप यहाँ तक लिख देते हैं तो आपको दो नंबर मिल जाएगा। अगर आप थोड़ा सा इसको बड़ा करना चाहते हैं तो लिख सकते हैं कार्यशील पूंजी व्यवसाय की शोधन क्षमता को बनाए रखने में सहायक होती है। यह व्यवसाय में दिन प्रतिदिन खर्चों के लिए जो है आवश्यक होते हैं। दिन में जैसे हमें टेंपू से माल लाना है और कोई आइटम जल्दी से मंगवाना है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो ये कार्यशील पूंजी होती है, मतलब उस कार्य में लगे हुए हम जिस कार्य को कर रहे हैं उस कार्य के लिए वो चीज़ इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर वो चीज़ हमें शामिल करनी होती है।
बीसवां जो प्रश्न है, मुद्रा बाजार का अर्थ क्या अर्थ है, इसको लिखना है। तो मुद्रा बाजार का जो अर्थ है उसको मैं आपको दो डेफिनेशन देना चाहता हूं। पहली डेफिनेशन देखिए, जिस प्रकार वस्तु में वस्तु सॉरी जिस प्रकार वस्तु बाजार में वस्तु का क्रय या विक्रय होता है, ठीक उसी प्रकार मुद्रा बाजार में मुद्रा का भी क्रय और विक्रय होता है। किंतु मुद्रा के ऐसे क्रय विक्रय का अर्थ मुद्रा के उधार लेन देन से है, जो कि क्रय विक्रय जो वस्तु का होता है उसमें उधार की बात नहीं होती है, लेकिन मुद्रा में उधार लेन देन से है। और मुद्रा बाजार जो है अल्पकालीन कोषों की व्यवस्था करता है, मतलब मेरे को बहुत ही इमरजेंसी है तो मैं जा करके क्या है जो उधार ले सकता हूँ। हाँ, समझ में आ गया। दूसरी डेफिनेशन यहाँ पे हम अगर बात करें मुद्रा बाजार की, तो देखिए मुद्रा बाजार वह जगह है जहां अल्पकालिक कार्यालय दायित्व जैसे कि ट्रेजरी बिल, वाणिज्य पत्र, पेपर और बैंकरों की स्वीकृतियां आदि खरीदे और बेचे जाते हैं। बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन है, बहुत ही तंदुरुस्त डेफिनेशन है। अगर आप इसको याद करना चाहते हैं आप इसको याद कर सकते हैं। दो डेफिनेशंस आपको मैंने बताई है। आगे बढ़ते हैं हम पांच अंकीय प्रश्नों के तरफ। दो अंकीय प्रश्न खत्म हो चुके हैं क्योंकि बीस जो है आपके प्रश्न खत्म हो चुके हैं। आगे बढ़ते हैं इक्कीसवें प्रश्न पे, जिसमें प्रबंध विज्ञान एवं कला दोनों हैं, इसकी व्याख्या आपको कर देनी है। अब सबसे पहले जो है हम बता सकते हैं कि कुछ व्यक्तियों के दृष्टिकोण से जो है प्रबंध क्या है, कला और विज्ञान दोनों है, जबकि दूसरों की दृष्टि में प्रबंध क्या है, विज्ञान है, जिसको हम निम्न रूप से समझ सकते हैं। इसमें प्रबंध जो है कला के रूप में हम बताएंगे, प्रबंध को हम कला के रूप में बताएंगे, मैनेजमेंट एज ए आर्ट, ठीक है। इसका जो है मैंने पूरा डिटेल लिख दिया है, बहुत ही समझ के आपको लिखना है। अब ये कला के रूप में क्यों है, इसका रीज़न क्या है, तो इसके हम दो पॉइंट जो है हम दे सकते हैं। दो पॉइंट जो आप दे दोगे इसके अनुसार जो है ये पूरी व्याख्या हो जाएगी। ये है वो दो पॉइंट। प्रबंध का उद्देश्य किसी उपक्रम में सार्थक परिणाम प्राप्त करना है और प्रबंध की कुशलता में उसके दैनिक अनुभव और अभ्यास से वृद्धि होती है। उसके अलावा प्रबंध जो है विज्ञान के रूप में, अभी मैंने प्रबंध जो है आपको कला के रूप में बताया था, अब मैं आपको बताने वाला हूँ प्रबंध जो है विज्ञान के रूप में कैसे कार्य करेगा, इसकी बात करते हैं। तो प्रबंध जो है विज्ञान के रूप में जो है कैसे कार्य करेगा, इससे पहले जो है हमने प्रबंध कला के रूप में डिस्कस किया, अब प्रबंध जो है विज्ञान के रूप में, क्योंकि प्रबंध विज्ञान है या कला है इस पे हमें टिप्पणी लिखनी थी। तो प्रबंध जो है विज्ञान के रूप में कैसे कार्य करेगा ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब इसका जो है छोटा सा एक निष्कर्ष जरूर निकालना होगा, क्योंकि निष्कर्ष के बिना जो है ये आंसर औचित्य में नहीं आएगा। पांच अंकीय प्रश्न है तो इसको हमें समझाना होगा। तो यहाँ पे निष्कर्ष के अनुरूप जो है ये स्टेटमेंट आपको देनी होगी, जो कि आपके लिए बेहतरीन होगा। ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो भी प्रश्न पत्र के सॉल्यूशंस आपको दिए जाते हैं, एक टॉपर कैसे लिखता है यह ध्यान रखना है। टॉपर।
एक एग्ज़ाम में कैसे लिखता है, वो क्यों टॉप हो जाता है, क्यों 95, 96, 98, 99 या कभी-कभी 100% भी आते हैं, क्यों आते हैं इन बंदों के ये सब रिजल्ट? आप भी तो वही लिख के आते हैं, आपने भी सब कुछ वैसा ही लिखा है, लेकिन आप जो है यहाँ पे क्वालिटीज़ को इम्प्रूव नहीं करते हैं। आप जो है घचड़ पचड़ करते हैं, जो चीज़ नहीं लिखना है उसको लिख देते हैं, जो चीज़ लिखना है उसको छोड़ देते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। नियोजन की सीमाएं आपको बतानी है। सबसे पहले मैं नियोजन की सीमाओं का एक चार्ट देता हूं आपको, जिसको आपको समझना है कि नियोजन की सीमाएं क्या होती है। नियोजन जो है समय नष्ट करने वाली प्रक्रिया होती है। सबसे पहली बात आपको समझ लेनी है। नियोजन जो है रच-, रचनात्मकता यानी क्रिएट, क्रिएटिविटी, जो हम क्रिएटिव करते हैं उसको कम कर देता है। नियोजन क्या होता है? नियोजन मतलब होता है प्लानिंग। हिंदी में आप सम-, इंग्लिश में समझिए, नियोजन का मतलब होता है प्लानिंग। जब आप प्लानिंग करेंगे तो आपकी रचना जो है ना वो सही नहीं हो पाती है। नियोजन जो है दृढ़ता उत्पन्न करता है। अच्छा, नियोजन से प्लानिंग करते हैं तो हमारा जो काम करने का जो मोटिव है वो हो सकता है कि पॉसिबल हो जाए। नियोजन सफलता का आश्वासन नहीं है, लेकिन हम प्लानिंग जो करें वो, अब मैंने माना कि आज मैं दो घंटे पहले सिस्टर से मिलने जाऊंगा, सुबह सात बजे निकलूंगा और सिस्टर से मिलने जाऊंगा और मैं नौ बजे पहुंच जाऊंगा। एक एग्जांपल देता हूं छोटा सा नियोजन, मैं इंडस्ट्री के मामले में नहीं, आपके पर्सनल मैटर में। तो आपको सिस्टर से मिलने जाना है, आपने बोला कि मैं सात बजे निकलूंगा और नौ बजे पहुंचूंगा, लेकिन आपने प्लानिंग तो कर ली, लेकिन सड़क आपकी नहीं है, गवर्नमेंट की है। सड़क आपके अलावा आपके जैसे पचासों सिस्टर से निकले मतलब मिलने जाने वाले हैं, उनसे भी तात्पर्य रखता है। नियोजन का अर्थ ये है कि आपने जो प्लानिंग बनाई है, हो सकता है उसके बीच में कोई ना कोई रुकावट आ जाए। तो ये बोलता है कि नियोजन जो प्लानिंग आपने करी है वो सफलता का अनुवा जो आश्वासन है वो नहीं दे सकता है। और साथ ही साथ परिवर्तनशील वातावरण में नियोजन प्रभावी नहीं रहता, जो कि मैंने अभी अभी आपको बताया। मैं सड़क पे निकला, मैंने बोला मैं आधे घंटे में, मैंने अपने मित्र से बोला मित्र कहाँ खड़ा है, तो भाई आजा, मैं मार्केट के चौथे चौराहे पे खड़ा हूँ या फलानी दुकान पे खड़ा हूँ, ठीक है मैं आ रहा हूँ, पाँच मिनट में पहुँच रहा हूँ। पाँच मिनट आप जैसे ही आपने बोला उसको पाँच मिनट में पहुँच रहा हूँ, आपकी वैल्यू होनी चाहिए शब्दों की। पाँच मिनट आपने बोला, लेकिन जैसे ही आप निकलने वाले थे पापा ने कहा कि जाके एक दुकान से दूध लेके आ जा। अब आपका दुकान पे जाना, दूध ला करके घर पे देना, उसमें एक मिनट वेस्ट हो गया। आपने जैसे ही दूध रखा और आप निकलने की तैयारी कर रहे थे, अचानक पता चला कि आप जिस गाड़ी से, बाइक से जाने वाले थे वो पंचर है।
तो आपकी प्लानिंग पूरी की पूरी उधड़ गई। तो ये होती है नियोजन की सीमाएँ। आप इस बात को समझ गए हैं, ये रेखा चित्र आपको समझा दी गई है। अब हम बात करेंगे, क्योंकि ये पाँच अंकीय प्रश्न है, ध्यान रखिएगा पाँच नंबर आपको यहाँ से मिलने वाले हैं, तो केवल ये डायग्राम बनाने से काम नहीं चलेगा। आपको जो है बताना पड़ेगा कि नियोजन समय नष्ट करने वाली क्यों है, नियोजन रचनात्मकता हमारी क्रिएटिविटी को कम क्यों करती है, रियो नियोजन जो प्लानिंग है हमारी दृढ़ता उत्पन्न क्यों करती है, नियोजन सफलता का आश्वासन क्यों नहीं देती है, नियोजन जो है परिवर्तनशील वातावरण में प्रभावी क्यों नहीं होती है। तो ये पाँचों कारण को आपको समझाना होगा, तब जाके आपको पाँच अंक मिलेंगे। लेकिन अगर ये आपने टेबल बना दी, जो मैंने यहाँ पे टेबल आपको दिखाई है, तो यहाँ से एक अंक आपको मिल जाएगा, एक से दो अंक आप प्राप्त कर सकते हैं। और नियोजन की जो छोटी-छोटी मैं डेफिनेशंस, नियोजन की सीमाएँ जो बताने वाला, उसमें से आप दो-दो लाइन भी लिखेंगे। अगर ये डायग्राम बना दिया और उसमें से केवल मात्र दो-दो लाइन लिखते हैं तो आप समझिए अपने आप को सफल व्यक्ति पाते हैं, 95% के ऊपर जाने वाले पाते हैं। पहला, नियोजन समय नष्ट करने वाली प्रक्रिया है, इसके बारे में आपको समझाना है, जो कि मैंने यथार्थ रूप से आपको थोड़ा सा विश्लेषण करके बता दिया था। अब यहाँ पे जैसे ही आप पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि नियोजन समय नष्ट करने वाली प्रक्रिया क्यों है। दूसरी जो इसकी प्रॉब्लम है, यानी कि नियोजन समय क्यों नष्ट करती है, तो नियोजन जो है रचनात्मकता को कम करती है। वो क्यों कम करती है, तो उसका हम जो है यहाँ पर विश्लेषण देंगे। ठीक है, इसमें से आप जो भी पॉइंट कम करना चाहें, एक लाइन में लिखें, दो लाइन में, कोई फर्क नहीं पड़ता, ऊपर वाला फ्लो चार्ट आपको बनाना होगा। तीसरा जो है नियोजन जो है आपका क्या काम करती है, नियोजन जो है दृढ़ता उत्पन्न करता है, इसकी बात हम करेंगे, दृढ़ता कैसे उत्पन्न करता है। ठीक है, इसके बाद जो आता है नियोजन क्या करता है, नियोजन जो है सफलता का जो है एकदम जो है आश्वासन नहीं देता कि भाई नियोजन करोगे आप, प्लानिंग करते हो और आप सफल हो जाओगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि हर आदमी प्लानिंग करेगा, हर आदमी प्लानिंग करता भी है, लेकिन वो उसमें सफल नहीं हो पाता है। यही तो दिक्कत है। आप जो है प्लानिंग करते हो कि मैं 80% लाऊंगा, 90% लाऊंगा, 100% भी लाऊंगा, लेकिन आपके नियोजन यानी कि आपकी प्लानिंग जो है वो सफल नहीं हो पाती, क्योंकि उसके बीच में जो है बहुत सारी क्रियाएँ जो है निर्भर करती हैं। ठीक है, और अंतिम जो है इसमें आपका नियोजन जो है क्या होती है, परिवर्तनशील वातावरणों पर जो है हावी हो जाती है। तो नियोजन परिवर्तनशील वातावरण में प्रभावी नहीं रहती है, उस पर हावी हो जाती है। ये पाँच पॉइंट आप लिखेंगे, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद पूंजी एवं पूंजी संरचना में अंतर आपको बताना है।
सबसे पहले पूंजी की बात करें, पूंजी क्या होती है? देखिए पांच अंक का प्रश्न है, पांच अंकों के हिसाब से लिखना होगा। सबसे पहले पूंजी, पूंजी जो है भाई, पूंजी का तात्पर्य व्यवसाय के शुद्ध मूल्य से है। शुद्ध मूल्य व्यवसाय की कुल संपत्तियों में से सभी अल्पकालीन एवं दीर्घकालीन दायित्वों को घटा करके किया जाता है। पूंजी व्यवसाय के मालिकों द्वारा लगाई जाती है। इस प्रकार अंश पूंजी का अभिप्राय कंपनी द्वारा निर्गमित अंशों के मूल्य से होता है, अंशों के मूल्य से होता है। आपको इसको जो है बर्खास्त कर देना है। इसके बाद इसमें जो है ऋण पत्र और अन्य ऋण को शामिल नहीं किया जाता है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब आगे की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है पूंजी, पूंजी मैंने बता दी है। पूंजी संरचना में अंतर आपको बताना है। पूंजी की बता दी आपने कि क्या होती है, तो संरचना बता दोगे तो अंतर अपने आप स्पष्ट हो जाएगा। पांच पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखे हैं, तो यहाँ पे आधा आधे नंबर इसके मिल जाएंगे और आधे नंबर आगे वाले में मिल जाएंगे। अब एक पूरी पूंजी संरचना की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो पूंजी संरचना क्या होती है, कैपिटल स्ट्रक्चर जिसको बोलते हैं। संरचना का अभिप्राय पूंजी के दीर्घकालिक स्रोतों से प्राप्त कोषों के अनुपात से है, जैसे अंश पूंजी और आपका पूर्व अधिकार अंश पूंजी, दीर्घकालीन ऋण जो होता है, आरक्षित आय है। पूंजी संरचना प्रबंध का मुख्य उद्देश्य स्थायी पूंजी एवं ऋण पूंजी में संतुलन बनाए रखना भी होता है, ठीक है। ये हम पूरी बात कर रहे हैं पूंजी संरचना की। पूंजी संरचना में दीर्घकालीन कोषों यानी कि पूर्व अधिकार अंश ऋण पत्र को शामिल किया जाता है और पूंजी संरचना के अंतर्गत जिन प्रतिभूतियों द्वारा पूंजी एकत्रित की जाएगी उसके प्रकार तथा उसका अनुपात निश्चित किया जाता है। तो ये पूंजी संरचना के बारे में हो गया। तो पूंजी और पूंजी संरचना में आपको अंतर स्पष्ट करना था। पांच अंतर आपने ऊपर देखे, पांच अंतर अभी आपने ऑन स्क्रीन देखे। अब बात करते हैं चौबीसवें प्रश्न की। चौबीसवें प्रश्न में चयन प्रक्रिया में साक्षात्कार यानी इंटरव्यू की महत्व की व्याख्या करनी है। जब हम किसी का सिलेक्शन करेंगे तो उसमें भैया हम क्या महत्व दिखाएंगे, क्या जरूरत है उसकी। तो देखिए चयन प्रक्रिया में जो महत्व है इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि साक्षात्कार नौकरी के लिए आवेदक की उपयुक्तता का आकलन करने हेतु आवेदक और साक्षात्कारकर्ता यानी कि जो इंटरव्यूअर है उसके बीच की मौखिक वार्तालाप और आमने सामने की बातचीत है। आप तो भाई वहाँ पे लिखवा तो नहीं ले रहे हो, ना ही आप एग्जाम ले रहे हो, ना ही प्रश्न पत्र पे दे रहे हो, आप सीधे उससे बात कर रहे हो। आप उस बात से ही पहचान जाओगे कि वो कितना काबिल है। यह एक चयन तकनीक है जो साक्षात्कारकर्ताओं को प्रार्थी जो वहाँ पे इंटरव्यू देने आया, आया है और उसके व्यवहार का प्रत्यक्ष रूप से मूल्यांकन करने में सक्षम बनाती है। ये तो छोटी सी बात है जो कि पाँच नंबर नहीं देगा।
हमें बताना है और भी आगे, साक्षात्कार का उद्देश्य जहां एक और असक्षम और अविज्ञ, जो आपका साक्षात्कार का उद्देश्य क्या होता है, जो असक्षम है, ठीक है, जो अयोग्य है उसको जांच करके उसकी छटनी करना, और जो बहुत ही प्राकृतिक रूप से सेवा में जो है उसके शर्तें मानता है, वेतन के हिसाब से है, उत्तरदायित्व रखता है और सामान्य जानकारी प्राप्त करता है, अनुभव उसका अच्छा है, रुचि उसकी अच्छी है, आयु के अनुसार जो है वो सही है, उसके बारे में जो सारे प्रश्न है उससे पूछे जाते हैं और उसके बारे में पूरी की पूरी जानकारी जो है उससे मिल जाती है। अतः जो है चयन जो हम प्रक्रिया करते हैं उसमें क्या महत्व है हम यहाँ पे अब इसको बता सकते हैं। अब जो है हमारे को महत्व बताने की आवश्यकता पड़ गई है। अब जब हम पाँच नंबर लेना तो महत्व बताएंगे। चयन प्रक्रिया में साक्षात्कार के निम्न महत्व है, ये पता लगाना कि प्रार्थी जो इंटरव्यू देने आया है नौकरी के लिए योग्य होगा या नहीं, पहला तो हमें ये पता चल जाता है। दूसरा जो हमें पता चल जाएगा कि उसकी शैक्षिक डिग्री और ज्ञान उसके दावे को सत्यापित करते हैं या नहीं, यानी कि उसने दसवीं करी है या बारहवीं करी है या इंजीनियरिंग करी है या मेडिकल करा है। जब हम उससे पूछेंगे सवाल तो वो जवाब देगा, तो हमें पता चल जाएगा कि उसने कुछ ना कुछ तो किया है और उसका लेवल हम उसी से ज्ञात कर सकते हैं। उसमें हम तीसरी बात कर सकते हैं, प्रार्थी के व्यक्तित्व का मूल्यांकन करना है, यानी प्रार्थी जो है वो सामने वाला व्यक्ति कैसा है, चीटिंग करता है, अच्छा है, नॉर्मल है, गुस्से वाला है, वो सारी चीज़ें हमें उस समय पता चल जाती है, कुछ ही क्षणों में पता चलती है, क्योंकि यहाँ पे साइकोलॉजी काम करती है इंटरव्यू के समय। इसके अलावा जो है आप बता सकते हैं प्रार्थी के बारे में जानना और उससे नौकरी और संस्था के बारे में जानकारी प्रदान करना जो है इंटरव्यू का मेन काम है। कि हम जो है जो हमारे पास आया उसके बारे में हम जानते हैं और अगर वो हमें पसंद आता है तो हम उसको नौकरी के बारे में, हमारी कंपनी के बारे में जो है जानकारी प्रदान कर देते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो इसमें आता है। प्रबंध के सिद्धांतों की आवश्यकता किन कारणों से है, व्याख्या कर देनी है। तो इसमें बहुत सारे कारण जो है आप बता सकते हैं। पहला जो हम बता सकते हैं, कार्य कुशलता में वृद्धि के लिए जो है प्रबंध के सिद्धांतों की आवश्यकता पड़ती है। इसके लिए कार्य सिद्धांतों के लिए जो है कार्य कुशलता के कार्य कुशलता में वृद्धि के लिए प्रबंध के सिद्धांतों की हमें आवश्यकता पड़ती है। पहली चीज हम इसमें बता सकते हैं। दूसरी चीज ध्यान रखना, ये सारे पॉइंट लिखने पड़ेंगे, अन्यथा डिस्क्राइब भी करना पड़ेगा, नहीं तो पांच नंबर नहीं मिलेंगे, किसी भी हालत में नहीं मिलेंगे। आप कोशिश करके देख लेना, रिजल्ट खराब होगा, कोई फायदा नहीं होगा। दूसरी चीज हम बात करें, प्रबंध के सिद्धांतों की आवश्यकता जो है सही दृष्टिकोण एवं कार्य की प्रणाली को विकसित करने की योगदान में किया जाता है। ठीक है, सही दृष्टिकोण और कार्य प्रणाली के विकास में योगदान के लिए प्रबंध के सिद्धांत आवश्यक हैं। तीसरा, अगर प्रबंध के सिद्धांत की बात करूं तो किस लिए आवश्यक है, सामाजिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए भी हमें इसकी आवश्यकता पड़ती है।
अगर मैं चौथे इसमें प्रबंध के सिद्धांत की क्यों आवश्यकता है, तो इसको मैं चौथे पॉइंट से अगर व्यक्त करना चाहूँ, क्योंकि पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो पाँच पॉइंट तो आपको लिखने लिखने हैं किसी भी तरह से। अगर आप पाँच नहीं लिख पाते, चार लिखिए, लेकिन पाँच तो आपको लिखने हैं। जितने नंबर का क्वेश्चन है उतने नंबर के पॉइंट आपको लिखने होंगे, उतने ही पॉइंट आपको लिखने होंगे। चौथा पॉइंट हम बता सकते हैं, प्रबंधकीय कार्यों का समुचित निष्पादन हेतु जो है हमें चाहिए प्रबंध के सिद्धांतों की आवश्यकता, ठीक है। और इसके अलावा जो पांचवा इसमें हम चरण लिख सकते हैं, प्रबंधीय सिद्धांतों की आवश्यकता जो है हमें जटिल समस्याओं के समाधान हेतु आवश्यक है, ठीक है। तो ये चीज हम बता देंगे। छब्बीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं, औपचारिक एवं अनौपचारिक संगठन में <coughs> सॉरी अंतर आपको बताना है। इसको हम टेबुलर फॉर्म में बता देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पहला टेबुलर फॉर्म में मैं आपको बताना चाहूँ तो यहाँ पर जो है उत्पत्ति के आधार पर जो है आप औपचारिक और अनौपचारिक संगठन में अंतर बता सकते हैं। अगर उद्देश्य क्या है उसके उस उसके हिसाब से जो है आप अंतर बता सकते हैं। सदस्यों में संबंध कैसा होता है उसके हिसाब से भी आप अंतर यहाँ पे बता सकते हैं। अगर मैं बात करूँ अगले अंतरों का तो आकार, साइज के हिसाब से भी आप इस संगठन में अंतर बता सकते हैं औपचारिक और अनौपचारिक में। नियम कैसे होते हैं, अधिकार कैसे होते हैं, कर्तव्य दायित्व कैसे होते हैं, इसके हिसाब से भी आप अंतर बता सकते हैं। पांच अंतर तो आपको किसी भी हालत में लिखने हैं। उसके अलावा आप बता सकते हैं कि सत्ता का प्रभाव, जो अथॉरिटी होती है, जिसके पास पावर होती है, वो कैसी होती है औपचारिक में और अनौपचारिक में। और उसके बाद में स्टेबिलिटी, ठीक है, तो ये भी आप बता सकते हैं। और भी मैं आपको बताना चाहूँगा कुछ और जो आप शामिल करना चाहें, जो भी आप पांच याद कर सकते हैं। अधिकार, सत्ता, अथॉरिटी की बात मैंने कर ली, स्थापना, स्टैब्लिशमेंट के बाद में आप स्टैब्लिशमेंट के बारे में भी बता सकते हैं। तो ये सारे के सारे ऑप्शंस हैं आपके पास, इसमें से कोई भी पांच अंतर आपको लिखने हैं। टेबल, टेबल के अंदर मैं आपको दस बताने वाला हूँ टोटल अंतर, दस की जगह ग्यारह बता दिए मैंने। तो ये सारे के सारे अंतर आपको समझ में आ गए होंगे। इन अंतरों को जो है आपको समझना है और इनमें से अंतर आपको बताना है। विस्तृत उत्तरीय प्रश्न जो मैंने बताया था हेनरी फेयोल के बारे में पूछा जाएगा। पूर्व अनुमान लगाना, योजना बनाना, संगठन करना, आदेश देना, समन्वय करना, नियंत्रण करना, इस कथन की व्याख्या करनी है। उनके अनुसार जो है प्रबंध का ये अर्थ होता है। इस अर्थ को जो है आप बहुत सारे पॉइंटों से समझाएंगे, जिसमें पूर्व अनुमान लगाने के बारे में आपको बताना होगा, योजना बनाने के बारे में बताना होगा, संगठन करना उसके बारे में बताना होगा, आदेश देना इसके बारे में, समन्वय करना इसके बारे में, नियंत्रण रखना इसके बारे में, क्योंकि प्रश्न जो है यहाँ पर चेंज हो चुका है और ये है दस नंबर का प्रश्न। दस नंबर हासिल करने हैं तो थोड़ा मोड़ा जो पाँच नंबर का आपने लिखा था उसके हिसाब से तो बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। याद रखना, टॉपर्स की बात कर रहा हूँ, नाइन्टी फाइव परसेंट लाना है तो सीखना कि आंसर कैसे लिखना है, यही सीखना है आपको। तो यहाँ पे सभी जो पॉइंट पूछे हैं इन सभी की हम डिटेल में यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं और मैं आपको बताने वाला हूँ कि पूर्व अनुमान लगाना। फेयोल के अनुसार जो है हम पहले बताएंगे, हेनरी फेयोल के अनुसार जो है प्रबंध का अर्थ क्या होता है, ठीक है, और ये जो है उन्होंने कब प्रतिपादित किया था, इसकी जानकारी उन्होंने कब दी थी, ये सब पहले जो है आपको बताना है। इसके बाद जो है इसके प्रकार बता देंगे जिसमें इस सारे के पॉइंटों को हम शामिल करेंगे। तो सबसे पहला पैराग्राफ जो आ जाएगा हेनरी फेयोल के बारे में, जिन्होंने इसकी जानकारी दी थी, ठीक है, और ये सारी चीज़ें हमें इसमें लिखना होगा। पांच जो है प्रबंध के कार्यों को प्रत्येक प्रबंध के लिए जो है अनिवार्य बताया इन्होंने, और पांचों जो है यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है। इन पांचों के बारे में हम थोड़ा सा विश्लेषण करेंगे। और पहला जो है आपका पूर्व अनुमान लगाना या फिर जिसको बोलते हैं हम योजना बनाना, तो इसके बारे में हम लिखेंगे। और इसको ख़त्म करते हुए अगले में बढ़ेंगे हम संगठन। अब संगठन में क्या लिखना है, संगठन में ये लिखना है जो आपके सामने प्रस्तुत किया गया है, संगठन के बारे में ये लिखना है। अब जो है नेक्स्ट पोर्शन जो है इसमें क्या पूछा गया है, तीसरा जो आपसे पूछा गया है इसमें आदेश के बारे में पूछा गया है। तो आदेश के बारे में लिखिए, आदेश के बारे में आपको ये लिख देना है। तो आदेश हो गया कंप्लीट। अब अगला आता है हेनरी फेयोल का समन्वय। समन्वय स्थापित करने के लिए क्या करना होगा, तो ये करना होगा हमें समन्वय स्थापित करने के लिए। और लास्ट जो इस पार्ट का जो क्वेश्चन पूछा गया है नियंत्रण रखना, तो नियंत्रण के बारे में भी बताना होगा भैया। तो ये रहा नियंत्रण, तो ये रहा नियंत्रण, और यहाँ पे होता है आपका इस क्वेश्चन की समाप्ति। ध्यान रखना, बहुत ही बेहतरीन तरीके से मैंने आपको एक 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 पोर्शन समझाया हुआ है। इसके अथवा में भी क्वेश्चन मिलेगा आपको। अथवा देखिए, अथवा कैसा मैंने बताया था, दस नंबर के जो प्रश्न होंगे उसमें सभी में अथवा मिलेंगे, और इसके अलावा जो भी प्रश्न होंगे उसमें किसी में भी अथवा नहीं मिलेंगे। यह ध्यान रखना है आपको। तो आपको संभल के चलना है और अच्छे तरीके से इस पेपर को रट लेना है, तैयार कर लेना है बेहतरीन तरीके से, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ जिनको आप चाहते हैं कि भविष्य में वो सफल हो पाएँ, आपके साथ साथ आगे बढ़ें। टेलर के वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांतों की व्याख्या करनी है। टेलर के वैज्ञानिक संबंधों की व्याख्या जब हम करते हैं तो इसमें उनके बहुत सारे सिद्धांत आते हैं जिनको हम वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत भी कहते हैं। ठीक है, उन्होंने प्रबंध के सिद्धांत अपनाए थे, उन्हीं को हम वैज्ञानिक सिद्धांत कहते हैं, जिसमें विज्ञान न कि अंगूठे का नियम पहला नियम उनका आता है। तो सबसे पहले हम टेलर के बारे में थोड़ा सा बता देंगे, ठीक है। और जब इन्होंने विजय प्राप्त किया था तो टेलर ने प्रबंध के द्वारा अपनाए जाने वाले सिद्धांतों को प्रस्तुत किया था। उस सिद्धांतों के बारे में बात करें तो पहला सिद्धांत जो उनका कहता है वो कहता है कि जो आपका विज्ञान, जो आपका प्रबंध है वो विज्ञान है, न कि अंगूठे का कोई नियम है। समझ समझ में आ गई आपको? और फिर टेलर क्या कहते हैं, टेलर का जो वैज्ञानिक प्रबंध का सिद्धांत कहता है वो कहता है कि जो वैज्ञानिक प्रबंध का सिद्धांत है वो सामंजस्य है, ना कि संघर्ष है, ठीक है। तो हमें जो है वहाँ पे कोऑर्डिनेशन चाहिए, हमें जो है यहाँ पे फाइट नहीं करना है। तो ये टेलर का सिद्धांत दूसरा कहता है। तीसरा जो टेलर का सिद्धांत कहता है वो कहता है सहयोग करना होता है हमारा सिद्धांत, ना कि व्यक्तिवाद, यानी कि मैं मैं हूँ और तुम तुम हो, ऐसा नहीं है। सहयोग करना होगा कि यार भैया तुम्हारे को क्या प्रॉब्लम, मेरे को क्या प्रॉब्लम है, तो इस तरह से हम चलते हैं। मैं आपको केवल गाइड कर रहा हूँ, समझ लेना है आपको हर चीज़ को। इसके बाद जो है टेलर, टेलर क्या कहते हैं, उनका वैज्ञानिक प्रबंध का सिद्धांत, सिद्धांत क्या कहता है, सीमित उत्पादन के स्थान पर अधिकतम उत्पादन करना, यानी कि कम से कम प्रोडक्ट को बनाने के बजाय हमसे ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोडक्ट जो है बनाएंगे, ये टेलर का सिद्धांत कहता है। इसके अलावा जो इनका पांचवा पॉइंट कहता है वो कहता है प्रत्येक व्यक्ति का अधिकतम दक्षता और समृद्धि तक जो है विकास करना आवश्यक है। हर व्यक्ति में, ऐसा नहीं कि मैनेजर है तो बस मैनेजर के लिए ही हम काम करें, मैनेजर के लिए ही वो संस्था काम करे, मैनेजर को ही वो उत्तरदायित्व दे, मैनेजर से ही जो है सब कुछ आउटपुट ले, मैनेजर को ही सबके ऊपर हावी रखे, ऐसा नहीं है। हर व्यक्ति को जो है समान रूप से ट्रीट करे, ये इसका प्रत्येक व्यक्ति का अधिकतम जो है दक्षता और समृद्धि तक विकास करने का जो योगदान है ये टेलर का वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत के अंतर्गत उसने जोड़ा है। और टेलर ने ऐसा काम किया था कि एक कंपनी को जीरो से लेकर के अर्श, मतलब कह सकते हैं ना, फर्श से लेकर अर्श तक पहुंचाया था। तो ये टेलर का सिद्धांत इसीलिए कार्य करता है। आज हम इस टेलर को इसलिए याद करते हैं क्योंकि इसने एक कंपनी में काम किया था। ये कोई ऐसा नहीं है टेलर की भैया इस, इसने पुस्तकें लिखना शुरू कर दी थी, ऐसे ही अपने बोल बच्चन दिए थे, ऐसा कुछ भी नहीं है। टेलर ने काम किया था एक कंपनी में और उस कंपनी की दशा इतनी बेकार हो गई थी कि वो कंपनी डूबने वाली या बंद होने वाली थी, लेकिन टेलर ने वहाँ पर अपने वैज्ञानिक प्रबंध का सिद्धांत लागू किया, उसने अपने विचार प्रस्तुत किए और इन पांचों विचारों को देखते हुए उस कंपनी ने इतना ग्रोथ किया कि अपने से बड़ी बड़ी सौ कंपनियों से ज़्यादा तक की कंपनियों को जो है धराशायी कर दिया अपने आगे मात्र दो वर्षों में। यहाँ पर अगला जो प्रश्न है, नियोजन के प्रकारों का वर्णन करना है। अब नियोजन के बहुत सारे प्रकार हैं, थोड़ा सा इसका टेबल दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं समझाता हूँ कि ये टेबल का क्या मायने है। यहाँ पे देखिए नियोजन के प्रकार, समय के आधार पर नियोजन करना होता है हमें कि भाई कैसा समय चल रहा है, स्तर के आधार पर कि हमारा लेवल कैसा है, ठीक है ना। आंतरिक एवं बाहरी योजनाएं हैं उसके आधार पर हम प्लानिंग करेंगे, उपयोग के आधार पर भी जो है हम नियोजन करेंगे, प्लानिंग करेंगे। साथ ही साथ जो है आपका समय के आधार पर जो है अल्पकालीन और दीर्घकालीन, समय जो है वो छोटे समय के लिए हमें प्लानिंग करनी है, बड़े समय के लिए करनी है, ये हमें समझ में आना चाहिए। स्तर के आधार पर मतलब होता है कि उच्च स्तरीय प्लानिंग करनी है या मिडिल स्तरीय करनी है या निम्न स्तरीय यानी कि लो लेवल की प्लानिंग करनी है। और चौथा जो आता है उपयोग के आधार पर, तो इसमें है स्थायी अथवा बार बार उपयोग करने की योजनाएं जो है, बार बार जो उपयोग करनी है उसके आधार पर हम प्लानिंग करें, या एकल उपयोग की योजना है कि एक बार जो हमने प्लानिंग बना दी उसको ही हमें यूज़ करना है। तो ये प्लानिंग का चार्ट है, इसको आप लिख देते हैं, इसको कर देते हैं तो दो नंबर यहाँ से मिल जाएंगे आपको सीधे सीधे। नियोजन के प्रकारों की बात कर रहे हैं। अब इसको जो है आपको थोड़ा सा डिस्क्राइब करना है।
जैसे कि मैंने बताया कि समय के आधार पर आपको बताना होगा, तो समय के आधार के हिसाब से हम चलते हैं। तो पहला जो है समय अवधि के आधार पर हम जो है बता देंगे कि आपका पहला हो जाएगा अल्पकालीन और दूसरा हो जाएगा दीर्घकालीन। तो अल्पकालीन के बारे में आप ये लिख देंगे, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा आपके लिए प्यारा सा ये लो, ठीक है। तो ये हो गया आपके अल्पकालीन योजना, यानी कि शॉर्ट टर्म प्लान, छोटे समय के लिए जो हम प्लान करेंगे वो हो गया अल्पकालीन। दूसरा जो है हम दीर्घकालीन करेंगे, ठीक है, जो कि लॉन्ग टर्म के लिए प्रोसेस होगा, लॉन्ग टर्म की प्लानिंग होगी। तो ये हो गया समय के आधार पर हमारी दो प्लानिंग जो मैंने आपको टेबल के हिसाब से दिखाई थी। अब प्रबंध के स्तर के आधार पर, प्रबंध के स्तर के आधार पर तीन तरह की थी, एक उच्च स्तर, एक मध्य स्तर और एक निम्न स्तर। तो हम बात करेंगे अब प्रबंध के स्तर के हिसाब से। अब ये स्तर जो है आपके, पहला हो जाएगा आपका उच्च स्तर पे क्या प्लानिंग या क्या योजना बनानी है। उसके बाद जो हम बता देंगे कि मध्य स्तर पर क्या प्लानिंग बनानी है, उसके बाद बता देंगे हम कि निम्न स्तर पे क्या प्लानिंग बनानी है। अगला जो पार्ट है हमारा, जो तीसरा है डायग्राम आपने देख लिया था, उसमें आंतरिक एवं बाहरी योजनाएं, उसके आधार पर हमें प्लानिंग करनी होगी। तो आंतरिक और बाहरी योजनाओं के आधार पर हम जो प्लानिंग करेंगे उसमें कौन कौन सी आ जाएगी, ये सारी की सारी जो मैंने अभी आपको ये दिया है ये पैराग्राफ और एक पैराग्राफ और लिखिएगा इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाता है। उपयोग के आधार पर जो है स्थायी बताएंगे और एकल बताएंगे। अब उपयोग के आधार पर हमें प्लानिंग बतानी है, उपयोग के आधार पर जो है हमें एक बतानी है एकल, ठीक है। स्थायी बतानी है जो बार बार हमारी जो है स्थायी या फिर बार बार उपयोग होने वाली है, और फिर जो है एकल बताएंगे, एकल मतलब जो एक बार प्रयोग होने वाली है। तो इस तरह से जो है ये पूरी की पूरी प्लानिंग है। आपको ये समझना है कि हमारा जो नियोजन के प्रकार हैं वो किस तरह से काम करते हैं, इसका वर्णन हम किस तरह से कर सकते हैं। इसमें से आप जो है लाइनों को कम कर सकते हैं। मेन हेडिंग जो आपको रेड कलर में मेन मेन हेडिंग हमने दिए हैं, इसमें से एक भी हेडिंग छोड़ने की गलती नहीं करनी है। अगर कर दिया नंबर कटे, ठीक है। ये चीज़ आपको समझा दिए हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम इसके अथवा पार्ट पे। संगठन के ढांचे, संगठन ढांचे के निर्माण के समय ध्यान योग्य कौन सी बातें हैं, तो कौन कौन सी बातें हैं उसको पहले टेबुलर फॉर्म से समझिए। कार्य की पहचान एवं विभाजन, मतलब कैसा कार्य करना है, ठीक है, उसकी पहचान कर लेनी है और उसको किसको देना है ये हम कर लेंगे। विभाजी विभाग विभागीकरण मतलब है कौन से डिपार्टमेंट इसमें इन्वॉल्व रहेगा। कर्तव्य का आवंटन यानी कि कौन सा कार्य कौन से चीज कौन से कार्य को कौन आदमी करने वाला है या कौन जो है उसको लीड करेगा। और सूचनाएं प्रेषित करने के लिए संबंध स्थापित करना, यानी कि जो भी हम काम करेंगे वो आगे रिपोर्ट कैसे करेंगे, हम आगे तक उसको कन्वे कैसे करेंगे, ये संगठन निर्माण के प्रमुख कदम होते हैं।
अब यही चीज़ हमें जो है बतानी है। इन सभी को जो है हमें छोटे छोटे लफ्ज़ों में, यानी कि छोटी छोटी बातों में इसको डिस्क्राइब कर देना है। सबसे पहले कार्य की पहचान एवं नियोजन कैसे करना है या विभाजन कैसे करना है उसकी बात करें तो कार्य का पहचान करना है और उसका विभाजन कर देना है, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात जो है विभागीकरण, यानी विभागीकरण का मतलब होता है कि किस विभाग को कौन सा कार्य देने का हमें प्रयास करना है, तो विभागीकरण जो है इसका नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा। इसके बाद जो आता है कर्तव्यों का आवंटन, यानी कि निर्धारण करना है कि भाई कर्तव्य किसका कौन सा होगा, ये हमें समझना होगा। इसके बाद आता है सूचनाओं को प्रेषित करने के संबंध में स्थापित करना, कि सूचना भैया कैसे प्रेषित होगी, कौन किससे बात करेगा, कौन आगे कन्वे करेगा, सुपरवाइजर किसको बोलेगा, सर सब और ऑर्डिनेट जो है किसको बोलेंगे, जनरल मैनेजर किसको बोलेगा, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर हम बात करेंगे। इसके बाद जो आता है नियुक्तिकरण प्रक्रिया पर प्रकाश डालना है। तो भैया नियुक्तिकरण प्रक्रिया में जो है सबसे पहले हम बात करें तो कर्मचारियों की मांग क्या होती है, उसके हिसाब से जो है नियुक्तिकरण प्रक्रिया डिसाइड की जाती है। तो भर्ती जो हम करेंगे तो कर्मचारी की मांग कैसी होगी ये हमें सबसे पहले बताना होगा, ठीक है, रेड कलर ध्यान रखना। इसके बाद दूसरी बात बात करेंगे हम कि भर्ती के स्रोत की पहचान, कि भर्ती किस तरह से किस सोर्स से की जाएगी, ठीक है, वो कैसे पहुंचेंगे भर्ती के आधार पर जो है हमें वो बताना होगा। उसके बाद में इच्छुक लोगों का जो है आमंत्रण, जब भर्ती की पहचान हो जाएगी तो हम जो इच्छुक लोग जो हैं वहाँ पे काम करना चाहते हैं उनकी हम पहचान करेंगे। वो पहचान जो है उनकी अनुभव से कर सकते हैं, रिक्त स्थानों की संख्या से कर सकते हैं, बहुत सारे विवरण जो है हम उनको दे सकते हैं, उसके हिसाब से कर सकते हैं। और जब हम इच्छुक व्यक्ति आ जाएंगे, जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट से वो आ जाएंगे, तो हमें क्या करना होगा, उनमें से योग्य लोगों को जो है चयन करना होगा। तो हमारा जो अगला स्टेप होगा उसमें योग्य लोगों का जो है चयन करना पड़ेगा, उनकी सूची तैयार करनी पड़ेगी। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर बनता है। अगला जो है इसके अथवा पार्ट में पर्यवेक्षक की परिभाषा देनी है, किसी औद्योगिक उपक्रम में पर्यवेक्षक के महत्व का वर्णन भी करना है। पर्यवेक्षक की परिभाषा बहुत ही सिंपल सी होती है, सुपर प्लस विजन, ठीक है, इस मतलब सुपर प्लस विजन से बोलते हैं हम सुपरवाइजर, ठीक है, यानी कि उत्तम जो है हम कह सकते हैं उत्तम दृष्टि रखने वाला, ठीक है, तो वही होता है आपका पर्यवेक्षक, ठीक है। यहाँ पे मैंने डेफिनेशन दे दी है। अब बात करते हैं कि पर्यवेक्षक जो है, पर्यवेक्षक जो होगा, इस पर्यवेक्षक के बारे में थोड़ा सा आपको बताना है कि पर्यवेक्षक एक्चुअली, ये तो आपने डेफिनेशन, पर्यवेक्षक होता क्या, पर्यवेक्षक की कहानी क्या है, इसके बारे में एक लाइन हम बताएंगे कि पर्यवेक्षक जो है ना, ऐसी क्रिया से है जिसके माध्यम से कोई एक व्यक्ति अपने अंडर काम करने वाले, जैसे कि मैं लीडर हूं और मेरे अंदर काम करने वाले जो भी कर्मचारी है, उस वो कैसे कार्य कर रहे हैं, उनका जो है मुझे निरीक्षण करना है, अगर वो कार्य गलत कर रहे हैं तो उनका मुझे मार्गदर्शन करना है। तो ये सारी चीज़ें जो है इसमें शामिल की जाती हैं, इसीलिए हमें पर्यवेक्षक कहा जाता है।
और इंटरव्यूअर का जो है आपका सुपरविजन कहा जाता है या सुपरवाइजर कहा जाता है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है, औद्योगिक उपक्रम में पर्यवेक्षक के महत्व का वर्णन करना है। क्वेश्चन जैसा आपने देखा कि कोई भी आपका संस्था है उसमें पर्यवेक्षक जो है उसके महत्व का क्या आ, मतलब क्यों महत्व है, क्या ज़रूरत है उसके महत्व की, क्यों रखना चाहिए हमें एक सुपरवाइज़र। तो इसमें हम बहुत सारे पॉइंट बता सकते हैं। मैं पाँच सात पॉइंट आपको बता रहा हूँ, इसमें से जो आपको अच्छा लगता है उसको याद करिएगा और जितना मैक्सिमम हो लिखना है, क्योंकि दस अंकीय प्रश्न चल रहे हैं, दस अंक के प्रश्न के हिसाब से आपको लिखते जाना है। तो यहाँ पर जो है पर्यवेक्षक के महत्व को निम्न चीज़ों से समझा जा सकता है, जैसे कि पहला पर्यवेक्षक का महत्व जो है मैंने आपको दिया है यहाँ पर। इसके बाद जो है दूसरा जो महत्व आप ये लिख सकते हैं। तीसरा महत्व की बात करूँ तो ये लिख सकते हैं, ठीक है, ये तो दूसरे का ही आपका एक पार्ट है, दूसरा महत्व है। इसके बाद जो तीसरा महत्व है ये आप लिख सकते हैं। चौथे महत्व की बात करूँ तो चौथा महत्व जो है आपका ये आ जाएगा। पांचवें महत्व की बात करूँ तो पांचवें महत्व में आप ये लिख देंगे। अगर छठे महत्व की बात करूँ तो छठे महत्व में आपको ये लिखना है। और इसके बाद सातवें महत्व की बात करूँ, क्योंकि क्वेश्चन बड़ा है, दस अंकीय प्रश्न है, तो दस के हिसाब से आपको थोड़ा सा तो डिटेल देना पड़ेगा, तो सात महत्व आपको लिखना ही लिखना है। ये सात महत्व तो मेन है, इसके अलावा आप महत्व नहीं जोड़ सकते, इससे कम कर सकते हैं, आप एक आधा पॉइंट अपने हिसाब से कम कर सकते हैं। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन होता है, किसी कंपनी में स्थायी पूंजी आवश्यकताओं को निर्धारित करने वाले कारकों का जो है वर्णन आपको करना है। स्थायी पूंजी की आवश्यकता क्यों होती है, उसके कारण क्या-क्या हो सकते हैं, तो उसकी हम बात करेंगे। तो स्थायी पूंजी की आवश्यकता को निर्धारित करने वाले कारक जो हैं उसमें से पहला जो कारक है, व्यवसाय की प्रकृति कैसी है, यानी कि मैं बोलूँगा नेचर ऑफ बिजनेस, मतलब किस प्रकार का बिजनेस है ये हमें पता होना चाहिए, तब जाके हम जो है स्थायी पूंजी की आवश्यकता का निर्धारित कर सकते हैं। दूसरा जो है क्रियाओं का पैमाना कैसा होगा, यानी कि स्केल ऑफ ऑपरेशन, हम किस तरह के वहाँ पे काम करने वाले हैं ये हमें पता होना चाहिए। उसके बाद जो है तकनीकी का चयन, हम किस तरह के वहाँ पे जो है तकनीक यूज़ करने वाले हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो है विकास की कैसी संभावनाएँ हैं, उसके ऊपर भी हमें डिपेंड होना पड़ेगा, ठीक है। ठीक है, तकनीकी विका नवीनता कैसी है और विकास की संभावनाएँ कैसी है, ये भी हमें बताना होगा। साथ ही साथ हमें ये बताना होगा विविधीकरण यानी कि डाइवर्सिफिकेशन कैसी है, ये हमें बताना होगा। नेक्स्ट पार्ट में हम जो है उसके बारे में बताएंगे। जो आपको कम से कम जो है यहाँ पर मैक्सिमम पॉइंट लिखने हैं, अगर आप एक आधा कम करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दस अंक के हिसाब से आपको छः सात आठ पाँच पॉइंट से ज़्यादा लिखना है, ये ध्यान रखना है। वित्तीय विकल्प क्या है आपके पास, पैसे का क्या क्या सोर्स है वो आपका इसको डिसाइड करेगा।
सहकार, सहकारिता स्तर, लेवल ऑफ कोलैबोरेशन, आपने किस किस से जो है अपना कोलैबोरेशन बना रखा है, किससे आप जो है ले सकते हैं, हिस्सेदारी किससे कमा सकते हैं, वो चीज़ इसमें आ जाएगी। और साथ ही साथ जो है अमूर्त संपत्तियों के लिए प्रावधान क्या है, यानी कि प्रोविजन फॉर फिक्शनेशियस जो एसेट्स जो हैं आपके, फिक्सियस एसेट जो होते हैं, इसमें जो है इसका क्या प्रावधान है, जो है आपके प्रारंभिक व्यय, आपने ख्याति को ले रखे पेटेंट ले रखा है, ये प्रारंभिक व्यय कैसे करोगे, स्थापना व्यय कैसे करोगे, ये सारी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, तभी जाके हम किसी कंपनी की स्थायी पूंजी की आवश्यकताओं को निर्धारित कर सकते हैं, अन्यथा नहीं कर सकते हैं। इसी के अथवा पार्ट में एक क्वेश्चन पूछा गया है, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी जिसको बोलते हैं, के उद्देश्य के कार्य, उद्देश्य एवं कार्य, उद्देश्य भी बताने हैं और कार्य भी बताने हैं, ठीक है। तो उद्देश्य भी बताएंगे, कार्य भी बताएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं सेबी के उद्देश्य, चार्ट से समझ सकते हैं कि सेबी के उद्देश्य क्या हैं। तो निवेशकों की सुरक्षा करना, ये सेबी का उद्देश्य है पहला। उचित व्यवहार करना दूसरा उद्देश्य, और अधिकृत सूचनाएं देना तीसरा उद्देश्य, बाजार, बादा, बाजार को, मार्केट को उपलब्ध कराना चौथा उद्देश्य, आंतरिक उद्देश्य जो है वो अलग हो जाता है। इसमें हमें पांचों को थोड़ा-थोड़ा डिस्क्राइब करना होगा। जो पहले हम बात करते हैं निवेशकों की सुरक्षा की बात करते हैं, इस उद्देश्य की बात करें तो हमें निवेशकों की सुरक्षा कैसे करनी है, इस उद्देश्य को हमें स्थापित करना होगा। दूसरा जो उद्देश्य बनता है इसका, उसमें बन-, बनता है आपका उचित व्यवहार। तो उचित व्यवहार जो है उसमें हमारा उद्देश्य क्या रहेगा, इसके बारे में दो लाइनें। देखो दस नंबर का क्वेश्चन है, केवल चार्ट बनाने से काम नहीं चलेगा, आंसर्स आपको लिखने होंगे। मैंने कम से कम में आपको बताने की कोशिश की है। तीसरा जो उद्देश्य यहाँ पे बताया गया है वो है आपका अधिकृत सूचनाएं। अधिकृत सूचनाएं जो है आपको बतानी होंगी। साथ ही साथ जो है इसका उद्देश्य क्या है, उद्देश्य है सारे के सारे। चौथा उद्देश्य है बाजार उपलब्ध कराना, सेबी जो है बाजार उपलब्ध कराएगा। पांचवा जो उसका उद्देश्य जो हमने टेबल में समझा, आंतरिक उद्देश्य होता है। आंतरिक उद्देश्य में छोटी मोटी चीजें जो है शामिल होती हैं। अब सेबी के कार्य भी पूछा गया है क्वेश्चन में, अभी हमने देखा था कि क्वेश्चन में सेबी के कार्य पूछा गया है। तो सेबी का जो पहला कार्य है उसकी हम बात कर लें तो यहाँ पर जो है सुरक्षात्मक कार्य जो है सेबी का पहला कार्य में गिना जाता है। तो सुरक्षात्मक कार्य कौन-कौन से हो सकते हैं, इसकी हम पॉइंटों की बात करें तो कुछ पॉइंट्स हैं। तो पहला जो है इसमें आंतरिक ट्रेडिंग को रोकना ताकि सामान्य निवेशकों के हित की सुरक्षा रह सके। इस तरह से जो है इसमें मैं पांच आपको सुरक्षात्मक कार्य बता रहा हूँ। पहला आपने देख लिया, दूसरा ये रहा, इसके बाद तीसरा पॉइंट ये रहा, और उसके बाद में चौथे पॉइंट की हम बात करते हैं तो चौथा पॉइंट ये रहा, पांचवें पॉइंट की बात करें तो ये रहा। ठीक है, तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि पांच पॉइंट जो है हम बता रहे हैं किसके लिए, सुरक्षात्मक कार्य के लिए। इसके बाद जो है पांच पॉइंट हम बताएंगे विकासात्मक कार्य के लिए।
तो विकासात्मक कार्य में पांचवा, पहला पॉइंट ये हो जाएगा और इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है इसको आप इस तरह से लिखेंगे। तीसरा पॉइंट ये हो जाएगा आपका, चौथा पॉइंट में आप इसको सम्मिलित करेंगे और पांचवें पॉइंट में आप इसको सम्मिलित करेंगे। इसके बाद जो है सेबी का जो है संचालन या फिर नियम संबंधी जो है कार्य होता है ना, उसको हमें बताना होगा। तो ये भी आपको लिखना होगा कि दस अंक के प्रश्न इतना आसान नहीं है, आपको इतने अंक नहीं मिल पाएंगे, तो अंकों को हासिल करने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिखना होगा। सभी के पाँच पाँच पॉइंट दिए हैं, अगर आप तीन तीन पॉइंट चार चार पॉइंट भी लिखते हैं तो आप आसानी से जो है पूरे अंक प्राप्त कर सकते हैं। जिसमें आपका संचालन या नियमन संबंधी जो कार्य होता है उसमें हम धोखेबाजी या कोई अनुचित व्यापार व्यापारी जो है उसके बारे में हमें पता हो और उसकी हम रोकथाम कर सकें, ठीक है। उसके अलावा जो है कोई भी ऐसा जो अधिशुल्क लेता हो, कोई ज़्यादा लगान लेता हो, कोई ज़्यादा टैक्स लेता हो, तो ये संबंधी कार्य भी सेबी का ही है, तो इसको भी हमें बताना होगा। नेक्स्ट जो है प्रतिभूतियाँ जो होती हैं उसके ऊपर भी है सेबी का कार्य, तो उसको भी हमें बताना होगा। चौथा जो है उसमें जो सुपरवाइज़र है, मैनेजर है, उसकी जाल जांच पड़ताल करना, शेयर बाज़ारों के अंदर जो है नियंत्रण रखना, उसके बीच में जो मीडिएटर्स हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करना, कहीं गलत तो काम नहीं करेंगे, तो उसके बारे में जो है सेबी का ये और भी कर्तव्य है। और अंतिम जो यहाँ पर जो है कार्य उसका, उसमें हम बता सकते हैं दलालों और उपदलालों तथा बाजार के अन्य जो भी दलाल होते हैं या खिलाड़ी होते हैं उनका पंजीकरण करना, उनको जो है अपने संस्था के हिसाब से जोड़ना ताकि दूसरा कोई आदमी किसी और को लूट ना सके। तो ये सब चीज़ें जो है सेबी के कार्यों में आते हैं। और इन प्रश्नों को अगर आप ढंग से पढ़ते हैं, अभी तक जो आपने देखा है पूरा डिटेल सोल्यूशन, तो इनको आप जो है अपने बोर्ड एग्जाम में पाएंगे और सभी को आंसर्स को आप बेहतरीन तरीके से लिख पाएंगे। Thank you very much, have a good day.